ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम नमः सिद्धेभ्यः। यदर्चा भावेन प्रमुदितमना दर्दुर्यः क्षणादासीत् स्वर्गे गुणगण समृद्ध सुखनिधि लवन्ते सद्भक्ता शिवसुख समाजं किं तदा। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। महावीर स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव भगवान की, भगवान महावीर स्वामी की, परम पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की, अहिंसा परमो धर्म की। प्यारी प्यारी अभ्यात्माओं, भगवान महावीर का समोसरण विपुलाचल पर्वत की ओर आया। हजारों लोग नर नारी भगवान के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं। उनकी धर्म सभा है। समोसरण वो होता है जिसकी रचना कुबेर करता है सौधर्म इंद्र की आज्ञा से, और जहां बैठ करके भगवान सारे जगत के कल्याण का उपदेश दिया करते हैं, सारे जगत के हित की बात किया करते हैं। प्राणी मात्र के कल्याण करने वाली वह सभा होती है, केवल मनुष्यों के लिए नहीं होती है। वहां देवता भी बैठते हैं और असंख्यात त्रियंच भी वहां बैठकर अपने जीवन का कल्याण किया करते हैं। ऐसी सभा को समोसरण कहा जाता है। हजारों लोग जा रहे हैं। राजा श्रेणिक ने आदेश कर दिया कि मगध में जितने भी लोग हों सब भगवान महावीर की दिव्य देशना सुनने के लिए समोसरण की ओर प्रस्थान करें। ध्यान रखना, अज्ञानी वो होता है जो केवल अपना कल्याण करना चाहता है, और ज्ञानी वो होता है जो अपने साथ साथ दूसरों का भी कल्याण करना चाहता है। मेरा भी कल्याण हो, दूसरों का भी कल्याण हो, मेरा भी हित हो, दूसरों का भी हित हो, मेरा भी मंगल हो और सारे जगत का मंगल हो। ध्यान रखना, वो लोग कभी मोक्ष प्राप्त नहीं कर सकते जो कहते हैं कि धर्म लाभ केवल मुझे मिलना चाहिए। मोक्ष उनको मिलता है जो अपने साथ साथ दूसरों को भी धर्म लाभ प्रदान कराया करता है, दूसरों को भी जोड़ने का प्रयास करता है, दूसरों को भी साथ में लेने का प्रयास करता है। एक होता है नेता और एक होते हैं संत।
नेता जब चलता है ना तो मालूम दोनों हाथ इस तरह से पीछे करते हुए चलता है, मैं ही अकेला चलूंगा, दूसरा किसी को चलने की जरूरत नहीं है। लेकिन संत जब चलते हैं तो दोनों हाथ पीछे नहीं करते, बल्कि दोनों हाथों को आगे करते हैं, मैं भी चल रहा हूं और तुम भी मेरे साथ मोक्ष की यात्रा करो। सबको साथ लेकर चले वो संत हुआ करता है, और एक में सिमट जाए वो राजनीति हुआ करती है। ध्यान रखना। आपसे निवेदन है, सबका कल्याण हो, जगत का कल्याण हो, सबका मंगल हो। राजा श्रेणिक ने कहा कि सभी लोग विपुलाचल पर्वत की ओर चलें। सभी जा रहे हैं, हजारों नर नारी भगवान की वंदना को जा रहे हैं। सबके मन में है कि भगवान की दिव्य देशना का फल मुझे प्राप्त होना चाहिए। कोई भी महापुरुष जीवन में तपस्या करता है, तपश्चर्या करता है, साधना करता है, वीतरागता का कठोर तपश्चरण करता है, तो वो तपो कठोर तपश्चरण करने के बाद उसे अपने पास नहीं रखता। भगवान महावीर वनवास में चले गए, ऋषभदेव वनवास में चले गए, अजितनाथ जंगल में चले गए, हमारे सारे तीर्थंकरों ने तपस्या वनों में जाकर की, लेकिन जब उन्हें प्राप्त हो गया तो वनों से उठकर वो शहरों के बीच में आ जाया करते हैं और सारे जगत को जो उन्होंने साधना से प्राप्त किया था वह सारे जगत को लुटा दिया करते। बारह वर्ष तपस्या की भगवान महावीर ने, कठोर तपस्या किया भगवान महावीर ने, और जिस दिन उनको केवल्य की प्राप्ति हो गई, बोधि की प्राप्ति हो गई, उस दिन भगवान महावीर जंगल से उठकर राजा ग्रही के विपुलाचल पर्वत पर पहुंच जाते हैं। जो पाया है उसे बांटना है, उसे समेट करके अपने साथ ले जाना, यही श्रावक के लिए कहा जाता है। जो कमाया है वह कमाओ, पैसा कमाओ, दौलत कमाओ, इज्जत कमाओ, लेकिन एक बात याद रखना, केवल अपने लिए नहीं कमाओ, सारे जगत के लिए भी हमें कमाना चाहिए। वह परोपकारी होता है, वह धर्मात्मा होता है। ध्यान रखना है, मैं ही मैं मत करो, सबका कल्याण हो, ऐसे आयोजन होना चाहिए। हम संत लोग प्रवचन ना करें तो भी चल सकता है। मैं यहाँ प्रवचन ना करूं तो भी आहार तो मिलेगा मुझे, लोग बैठने की व्यवस्था तो मुझे मिलेगी, रुकने की व्यवस्था तो मिलेगी। लेकिन संत सोचता है कि नहीं, आज का जीवन यदि मैंने जिया है तो केवल अपने लिए नहीं, वह दूसरों के लिए भी जीना है, दूसरों का भी कल्याण करना है, दूसरों का भी उद्धार करना है, सारे जगत का कल्याण करना संत का एक दायित्व हुआ करता है। उसी दायित्व को निभाते हुए मैं तुम्हारे इस नासिक में गजपंथा में आया हूँ।
कितने लोग आते हैं ये उनकी मर्जी है, लोग जागें या ना जागें हमें उससे परवाह नहीं, लेकिन जागते रहो, जागते रहो, ये हमारी ड्यूटी हुआ करती है। एक चौकीदार आता है तुम्हारे समाज में, रात भर पहरा देता है, रात भर पहरा दे करके आवाज देता है, जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो। जो जाग जाते हैं वो लुटने से बच जाते हैं, और जो सोते रहते हैं उनका घर लुटने में ज्यादा देर। मेरा काम केवल आवाज लगाना है, कोई सुने या ना सुने उसकी मुझे कोई परवाह नहीं। मेरी ड्यूटी है लोगों को जगाना और इस ड्यूटी को ब्यूटी बनाना, ये मेरा कर्तव्य हुआ करता है, ध्यान रखिए। उसी के तहत मैं आपके बीच मुखातिब हो रहा हूं, यही आग्रह कर रहा हूं। भगवान महावीर का समोसरण आया, राजा श्रेणिक ने कहा पूरा नगर चले। चाहते तो राजा श्रेणिक कह सकते थे कि मैं अकेला जाऊंगा, मैं सम्राट हूं। उन्होंने कहा नहीं, अमीर से अमीर हो, गरीब से गरीब हो, छोटे से छोटा हो, ऊंचे कद का हो, नीचे कद का हो, ऊंचे दर्जे का हो, नीचे दर्जे का हो, सबको आदेश किया, सब भगवान महावीर के समोसरण में पहुंचकर अपने जीवन का उद्धार करें। चला जा रहा है पूरा लाव लश्कर, पूरी मगध की राजधानी राजगृही खाली हो गई। सब समोसरण में टकटकी लगाकर बैठ जाया करते हैं। सारे लोग चल दिए भगवान की दिव्य वाणी को सुनने के लिए। मालूम है आपको, किसी तालाब के किनारे एक मेंढक भी बैठा था। उसने कहा कि सब जा रहे हैं, राजा जा रहे हैं, महाराजा जा रहे हैं, मंत्री, सेनापति, धनपति, अमीर, गरीब सब जा रहे हैं। उसके कान में शब्द पड़े कि भगवान महावीर का समोसरण लगा है, उनकी दिव्य ध्वनि खिल रही है, जगत के कल्याण का अमृत झर रहा है। उसने कहा, उसने सोचा, किसने? मेंढक ने। मेंढक ने, मेंढक ने सोचा मैं भी समोसरण में चलूं। अभी गजपंथा के नहीं सोच रहे, मैं भी भगवान की वाणी सुनूं, प्रवचन में चलो। कुछ लोग आए, लेकिन एक मेंढक के मन में आया कि चलो हमें भी भगवान की वाणी सुनना चाहिए, अमृत पान करना चाहिए, जीवन को धन्य बनाना चाहिए। मेंढक ने कहा चाहे कुछ भी हो जाए, मैं भगवान की वाणी को सुनूंगा। सुनने के लिए चल दिया। कुछ नहीं था उसके पास, ना हीरा था, ना मोती था, ना सोना था, ना चांदी था। एक कमल की पंखुड़ी तोड़ता है, कमल का फूल उठाने की भी जिसकी ताकत नहीं हुआ करती है, एक पंखुड़ी मुंह ने दबाकर चला महावीर के दर्शन को। क्या भावना लेकर चला वह मेंढक?
कि सबसे पहले दर्शन मुझे मिलना चाहिए। औकात तो देखो, इतना सा मेंढक, ख्वाब देखो कितने बड़े हैं, भावनाएं कितनी बड़ी हैं, शरीर छोटा सा है, भीड़ में से जाना है, संकल्प कितना बड़ा है, पहले दर्शन मुझे होना चाहिए। आप विचार करो, सोचो, एक मेंढक सोच रहा है हजारों की भीड़ में अभी सबसे पहले यदि प्रभु के दर्शन मिले तो मुझे मिलना चाहिए। ये मेंढक की भावना हुआ करती है, ये एक त्रियंच की पशु की भावना हुआ करती है, पहला दर्शन मुझे मिलना चाहिए। गजपंथा वालों, आपसे भी मैं कह रहा हूं कि जब एक तारीख को भगवान का अभिषेक हो तो मेंढक से बड़ी तुम्हारी भावना होना चाहिए, पहला अभिषेक करने का अवसर मुझे मिलना चाहिए, पहला दर्शन मैं करूं, पहला अभिषेक मैं करूं, होड़ लग जाना चाहिए। ध्यान रखिए, जैसे मरे मरे से नहीं आए हैं कर लेंगे हो जाएगा, ऐसे मरे मुर्दों जैसी जिंदगी काय को जिया करते हो। करना है सबसे पहले आना चाहिए, गलत कामों में हमारा नाम नहीं आना चाहिए। एक व्यक्ति बोला मंदिरों में नाम नहीं लिखा जाना चाहिए, अरे मैंने कहा मंदिरों में तो ज्यादा नाम लिखे जाना चाहिए। अरे कोशिश करो कि हे भगवान मेरा नाम जब भी लिखे तो किसी धर्म स्थान पे लिखा होना चाहिए, मेरा नाम किसी थाने में या पुलिस चौकी में नहीं लिखा होना चाहिए। ये जीवन की साधना होना चाहिए। सबसे पहले आपको आगे आना चाहिए। नव वर्ष का आगमन हो रहा है, सबसे पहला दर्शन मुझे प्राप्त होना चाहिए, पहले चरण प्रक्षालन मुझे प्राप्त होना चाहिए। मालूम है पहले और दूसरे का बहुत फर्क पड़ा करता है। इंद्र ने, सौधर्म इंद्र ने भगवान के जब घर में जाते हैं प्रसूति का गृह में, सबसे पहले दर्शन इंद्र को नहीं इंद्राणी को प्राप्त हुआ करता है। सौ सची इंद्राणी को प्राप्त हुआ करता है। सची देखती है सबसे पहले। अभी तो भगवान के पिता ने भी बालक को नहीं देखा है, माता ने भी जी भर के नहीं देखा है। सबसे पहला दर्शन यदि कोई करती है तो सची सौधर्म इंद्राणी किया करती है, और उसका फल ये प्राप्त होता है कि सौधर्म इंद्र स्वर्ग में बैठा रहता है और इंद्राणी मनुष्य बन के निर्वाण को प्राप्त कर लिया करती है। पहले दर्शन का फल है, इंद्र से पहले मोक्ष जाना है। महिलाओं से भी करूंगा, ये नहीं जाने वाले मोक्ष वोक्ष, तुमको इनसे पहले अपना कल्याण करना है, उद्धार करना है, आगे आने का प्रयास करिए। धर्म क्षेत्र में आगे रहना चाहिए, हर हर अच्छे काम में आगे रहना चाहिए, पीछे नहीं आना चाहिए। आगे रहने के लिए क्या करना, कोई बहुत बड़े काम नहीं करना पड़ते। आदमी को एक नंबर पे आना है तो कोई बहुत बड़े काम नहीं करना पड़ते हैं।
छोटा सा काम करो, तुम्हारा जो जीरो था वो हीरो बना दिया करता है। आपसे एक निवेदन कर रहा हूं, यदि आपसे यहाँ चंदा लिखवाया जाए, चंदा चिट्ठा लिखाया जाए कि इस गजपंथा तीर्थ में इसका निर्माण हो रहा है, यहाँ पर दान करिए। एक आदमी से लिखवाया, उसने लिखा सौ रुपये, दूसरा गया, उसने कहा यार सौ में से थोड़ा कुछ कम कर लो, नाइन्टी नाइन रुपये ले लो। बोले ठीक है नाइन्टी नाइन रुपये दे दे। एक व्यक्ति के पास गए, उसने कहा सौ रुपये बस, बोले हाँ, बोले एक सौ एक रुपए कर दे। आप विचार करिए, सोचना है, विचार करना है। जब बोर्ड पर नाम लिखा जाएगा, बोलिए जिसने एक रुपए कम किए वो नीचे नाम आता है, और जिसने एक रुपया ज्यादा दिया वो नंबर वन पर नाम आया करता है। आपसे मेरा निवेदन है, नंबर वन पर पहुंचने के लिए कोई बहुत बड़े काम नहीं करना पड़ते हैं, थोड़ा सा ज्यादा करो, तुम्हारा नाम नंबर वन पर लिया जाएगा। ध्यान रखिए, सौ रुपए दोगे तो बीच में ही लिखा जाएगा, नाइन्टी नाइन दोगे तो सबसे नीचे आ जाओगे, और एक रुपया ज्यादा दे दोगे सबसे टॉप पर तुम्हारा नाम पहुंच जाएगा। एक रुपये में आदमी नीचे आ जाता है और एक रुपये में आदमी ऊंचाई को प्राप्त कर लिया। सोचना है आपको, नंबर वन रहोगे तो कल्याण के मार्ग में भी नंबर वन पहुंच जाया कर। अभी कहा ना हमारी संचालिका ने, पहले आओ पहले पाओ। ए, तुम लोग हंस रहे थे, मजाक समझ रहे थे, ऐसा नहीं है, ये धर्म का क्षेत्र है। पहले आएगा पहले प्राप्त करेगा, बाद में आएगा बाद में प्राप्त करेगा। कभी कभी पीछे वाले कब भटक जाएं कुछ कह नहीं सकते हैं। हमेशा आगे चलने का प्रयास करिए, त्याग के मार्ग में आगे चलने का प्रयास करिए, साधना के मार्ग में आगे चलने का प्रयास करिए, धर्म के मार्ग में आगे रहने का प्रयास करिए। और जब पाप का मार्ग तुम्हारे सामने आए तो सबसे पीछे रहने का प्रयास करना, ध्यान रखना। एक मेंढक सोच रहा है, एक मेंढक विचार बना रहा है, सबसे पहले दर्शन मुझे होना चाहिए। हाथी ने कहा तेरी क्या औकात है, इतना सा मेंढक फुदक फुदक करके चलता है, जब तक मैं समोसरण में पहुंच जाऊंगा तब तक तो तू घर से नहीं निकल पाएगा, कहां भगवान के पहले दर्शन करेगा। मेंढक ने कहा भावना भवनाशिनी हुआ करती है, मैं भावों से एक ही संकल्प उस मेंढक का था कि सबसे पहले विपुलाचल पर यदि पहली वंदना किसी की हो समोसरण में तो मेरी पहली वंदना होना चाहिए। कितना बड़ा उत्साह है, कितना बड़ा संकल्प है, कितना बड़ा साहस रखा उस मेंढक ने अपने जीवन में। मालूम है आपको कहानी पुरानी है, लेकिन एक बात याद रखना, कहानी पुरानी हो या नई हो, ये महापुरुषों की कहानी है, ये भगवत पुरुषों की कहानी है। एक बार याद रखना, एक सीरियल को एक बार देखो अच्छा लगता है, दोबारा देखो थोड़ा कम अच्छा लगता है। एक पिक्चर कितनी बार देख सकते हो, आदमी एक बार देखेगा, दो बार देखेगा, तीन बार देखेगा, चार बार देखेगा, एक पिक्चर को ज्यादा बार नहीं देख सकते। एक चुटकुला कितनी बार सुन सकते हो? एक बार सुनाया बड़ी जोर से हंसी आएगी, दोबारा सुनाओगे थोड़ी कम हंसी आएगी, तिबारा सुनाओगे थोड़ी कम हंसी आएगी, बार बार सुनाओगे लोग कहेंगे बंद कर, तेरे को इसके अलावा कुछ आता है या नहीं आता है। ध्यान रखना, एक बार विचार करना, एक पिक्चर ज्यादा देर अच्छी नहीं लगा करती है, एक गाना ज्यादा गाओ तो अच्छा नहीं लगा करता है, एक चुटकुला हजार बार क्या ज्यादा बार सुना दो तो चुटकुले से मन ऊब जाता है। लेकिन मेरे महावीर का चरित्र ऐसा है, कहानियां मालूम है, सब कुछ मालूम है, लेकिन जितनी बार सुनाओ उतनी बार कान अतृप्त रहा करते हैं, लगता है और सुनना चाहिए। रामायण जितनी बार देखो उतनी बार अच्छी लगा करती है, महावीर का चरित्र जितनी बार सुनो उतनी बार अच्छा लगा करता है। सबको मालूम है पंच कल्याणक में क्या होता है, गर्भ कल्याणक, जन्म कल्याणक, तप कल्याणक, लेकिन फिर भी कहीं होता है तो बार बार देखने का मन करा करता है, क्योंकि ये महापुरुषों का चरित्र है, महापुरुषों की कथाएं हैं। ये बार बार जितनी बार सुनो मन उतना ही अतृप्त रहा करता है, लगता है और सुनना चाहिए। और अभी भी रामायण चलती है टीवी पर, आप चैनल बदल रहे हैं और अचानक रामायण आ जाए तो दो मिनट को रिमोट रुक जाया करता है। क्या है ये चरित्र है महापुरुषों का। आपको ये कहानी मालूम है, लेकिन जितनी बार सुनो उतनी नई अनुभूति हमें पैदा हुआ करती है। मेंढक कह रहा है पहले दर्शन मुझे मिलना चाहिए। फूल की पाखड़ी दबा करके मेंढक जा रहा है, बढ़ते जा रहा, चला जा रहा है। क्या होती है घटना आपको मालूम है? मेंढक देखता है कि राजा श्रेणिक के हाथ में हीरे मोती हैं, मेरे हाथ में ये फूल की पंखुड़ी है, कहाँ इसका मुकाबला, कहाँ उस मेरा मुकाबला। लेकिन मेंढक ने अपने आप को आशा विहीन नहीं किया, अपने आप को निराशा के गर्त में जाकर नहीं डाला। उसने कहा तेरे हाथ में हीरे मोती होंगे, मेरे नाम में तो महावीर के नाम की ज्योति जल रही है, मैं ज्योति को जला करके जाऊंगा। जाता है, दुर्घटना घटती है, हाथी के पैर के नीचे, श्रेणिक के हाथी के पैर के नीचे मेंढक मृत्यु को प्राप्त हो जाया करता है। मुख से एक ही शब्द निकलता है, जय महावीर, इसके सिवा कोई शब्द नहीं निकला करता है। प्राण अंत हो रहे हैं, जय महावीर शब्द मुख से उच्चारण करता है। गजपंथा वालों, नासिक वालों, मैं आपसे कहता हूं, मेरे महावीर का नाम यदि मरते समय भी जुबान में आ गया ना, तो स्वर्ग मोक्ष की व्यवस्था अपने आप हो जाया करती है। उसे कुछ करने की जरूरत, अपने आप निर्वाण की यात्रा होती है केवल नाम लेने से। भगवान का नाम लिया, स्वर्ग मोक्ष की यात्रा हो जाया करती है। मैं आपसे निवेदन करता हूं, मृत्यु के समय भगवान का नाम लो तो जीवन का उद्धार हो जाता है। अरे जो आदमी जिंदगी भर भगवान का नाम लेता है उसे फिर अपने जीवन में अपने भविष्य से आशंकित होने की कोई जरूरत नहीं हुआ। अनमुख से निकला जय महावीर, इतना शब्द बोला, अभी श्रेणिक पहुंचा नहीं है, मेंढक पहुंच गया समोसरण में। यहां प्राणांत हुए, वहां प्राणवान हो जाया करता है। पहुंचता है समोसरण में राजा श्रेणिक का लाव लश्कर। उसने देखा इस समोसरण पूरा खाली है, केवल एक देव यहां खड़ा हुआ है। वह देखता है इसकी दिव्य दिव्यता को। सैनिक ने पूछा कि भगवान ये कौन सा देव है जो इतनी दिव्य भाभा लेकर के खड़ा है? इसके तेज के सामने मेरी निगाहें मिल नहीं पा रही हैं। ये कौन सा देव है? मैंने बहुत सारे देव देखे हैं। सैनिक ने अपने जीवन में सौधर्म इंद्र को भी देखा है, कुबेर को भी देखा है, ईशान शानत कुमार को भी देखा है, असंख्यात देवी देवताओं को मैंने देखा है, लेकिन ये देव इन देवों के भीड़ में अलग दिखाई दे रहा है। इसकी कांति अलग है, इसका तेज अलग है, इसकी आभा अलग है, इसकी जीवन का सौंदर्य अलग है। भगवान महावीर से पूछा कि प्रभु जरा ये बताओ, ये अद्भुत देव कौन है? ऐसा देव तो हमने अपनी जिंदगी में आज तक नहीं देखा है, ऐसी हमने कल्पना नहीं की इतने सौंदर्य की। अरे इसे देखो तो मेरे चित्त का हरण हो रहा है, मेरी निगाहें कहीं और नहीं जा रही हैं, ऐसा अनुपम सौंदर्य बताओ प्रभु, ये कौन सा जाति का देव है जो समोसरण में आकर बैठा है? महावीर ने कहा कि श्रेणिक, मुझसे क्या पूछते हो, जाकर एक बार उस देव से ही पूछ लो कि तुम कौन हो, कहां से आए हो, कौन है तुम्हारा परिचय दो। सैनिक ने कहा भगवान उससे पूछूं? बोले हाँ। सैनिक जाते हैं, हे देव तुम्हारा तेज, तुम्हारा सौंदर्य, तुम्हारी तेजस्विता, तुम्हारा आकर्षण, मेरा मन बंध रहा है तुम्हारे देह पर, मेरा मन बंध रहा है तुम्हारे चित्त पर, तुम्हें देख करके निगाहें कहीं और नहीं जाती हैं, बताओ देव तुम कौन हो? देव मुस्कुराया, बोले मुझसे क्या पूछते हो, जो कुछ पूछना है भगवान से जाकर के पूछो। अरे बोले भगवान यहाँ भेजते हैं, ये वहां भेजता है। देव ने कहा मैं क्या बताऊं, ये जो सौंदर्य का वर्णन कर रहे हो, ये मेरे लावण्य का वर्णन कर रहे हो, ये मेरे कौमारी का वर्णन कर रहे हो, हे देव बताओ तुम कौन हो? श्रेणिक ने पूछा। देव ने कहा कि श्रेणिक, मैं नहीं जानता कि मुझे सब क्यों प्राप्त हुआ है, मैं कुछ नहीं जानता हूं, लेकिन ये सौंदर्य जिसे देखकर तुम मन मुग्ध हो रहा है तुम्हारा, इसका कारण मैं नहीं, इसका कारण सामने बैठे तीर्थंकर भगवान महावीर हुआ करते हैं। इनके कारण मैं यहां पर बै-, बोले आप हो कौन? बोले ये तो मैं अभी नहीं समझ पाया कि मैं कौन हूं, अभी अभी तो बना हूं देव, नया नया देव बनकर आया हूं, मुझे कुछ नहीं पता मैं कौन हूं। भगवान महावीर से पूछो जाकर मैं कौन हूं। सैनिक ने कहा कि भगवान बताओ ये कौन है? बोले वही देव है जो कुछ क्षण पहले तेरे हाथी के पैर के नीचे प्राणांत हुआ और मरते समय इसने कुछ नहीं कहा, मरते समय जय महावीर मुख से निकलता है और ये स्वर्ग में आकर देवत्व को प्राप्त कर लिया कर। एक बार नाम लेने से स्वर्ग की व्यवस्था हो जाया करती है। एक बात याद रखना, मेंढक नहीं जानता कि महावीर कौन है, मेंढक नहीं जानता कि तीर्थंकर कौन हुआ करते हैं, एक बैल नहीं जानता नमो अरिहंताणम क्या हुआ करता है, एक नाग नागिन नहीं जानते नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम क्या हुआ करता है। अरे जिन जिन त्रियंचों ने भगवान का नाम सुना उनके स्वर्ग की व्यवस्थाएं अपने आप हो जाया करती हैं। जटायु कौन सा जानता था, एक पक्षी था, उसे राम ने कहा बोलो नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम। ए, ना वो अरिहंताणम बोलना जानते हैं, ना उसका अर्थ समझते हैं, ना उसका भाव समझते हैं। भगवान के नाम में वो ताकत है, यदि कान में भगवान का नाम पहुंच जाए तो पापों का नाश होने में ज्यादा देर नहीं लगा। आप सोचते हो नमोकार मन शुद्ध आता है क्या, भक्तामर पाठ शुद्ध आता है क्या? अरे क्या शुद्ध शुद्ध में लगा रहा लगे रहते हो। अरे जिन्हें शुद्ध आता उन्हें भी कुछ नहीं मिल रहा है, जिन्हें अशुद्ध आता है उन्हें भी कुछ नहीं मिल रहा है। ध्यान रखना, नाम गलत हो जाए चलेगा, लेकिन आदमी का मन गलत नहीं होना चाहिए, श्रद्धाएं गलत नहीं होना चाहिए। जिन्हें भी मिला है श्रद्धा से मिला है, आड़म ताड़म कहकर भी सिद्धि प्राप्त कर लेते हैं लोग, और तुम शुद्ध पढ़ के भी सिद्धि को प्राप्त नहीं कर पाते हो। विचार करिए, सोचना है आपको, मन में यदि परमात्मा की लगन जागृत हो जाए, तिन्नाणम तारयाणम, ये भगवान का संदेश हुआ करता है। जो खुद भी तरते हैं और सारे जगत को तारते हैं, वो तीर्थंकर कह करके पूजे जाते हैं। उस तीर्थंकर के वंश में हमारा जन्म हुआ।
उस तीर्थंकर के संग में हमारा जन्म हुआ है। गजपंथा वालों आपसे कहता हूं, अरे मकानों पर गर्व किया तो क्या खाक गर्व किया, औलाद पर गर्व किया तो क्या खाक गर्व किया, सोने चांदी के ठीकरों पर गर्व किया तो क्या खाक गर्व किया। अरे गर्व करने वाली ये चीजें नहीं है। आज मकान तुम्हारा है, कल किसी और का हो जाएगा। आज बेटा अपना है, कल पड़ोसी बन जाएगा। किस पर गर्व कर रहे हो? आज ये मिट्टी के ठीकरे अपने हैं, कल चोर चुरा के ले जाएगा, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। अरे चोरी ना भी हो तो कोमा में चला जाओगा, दौलत पड़ी रहेगी, तुम्हें कुछ पता ही नहीं चलेगा। आपसे इतना ही निवेदन करना चाहता हूं, यदि गर्व करना है, अहंकार करना है, इन बातों पर अहंकार मत करो, नश्वर पर अहंकार मत करो। अहंकार करना है तो अपने ईश्वर पर अहंकार करना सीखो। हम जिनेंद्र भगवान के वंश में पैदा हुए हैं, जिनेंद्र भगवान की खानदान में पैदा हुए हैं। आपसे कोई पूछे कि बताओ तुम्हारे पिता का नाम क्या है, ये मत बताना कि फलाने चंजी मेरे पिता हैं, ढिकाने चंजी मेरे पिता हैं। जब भी बोला जाए तो कहना अरे हंत पिताजी मेरे जिनवाणी माता। ये तुम्हारा परिचय होना चाहिए। जैनों का परिचय जिनेंद्र भगवान से हुआ करता है, जैनों का परिचय जिनेंद्र की आस्था से हुआ करता है। बुढ़ापा आ गया, अभी तक माँ बाप का ही नाम गाते रहोगे, भगवान का नाम जुबान पर कब गाओगे? तीर्थंकरों का नाम जुबान पर कब गाओगे? ये तीर्थ बने हुए हैं गजपंथा तीर्थ, यहाँ से सात बलभद्रों ने निर्वाण को प्राप्त किया है। मोक्ष की स्थली है ये, कल्याण की स्थली है। यहाँ पर वो लोग हैं जिनके शीश पर जलती हुई अंगीठी रख दी जाए, जलती हुई सिगड़ी रख दी जाए, उन महापुरुषों ने कहा तन जाए तो जाए, लेकिन सिद्धांत नहीं जाना चाहिए, साधना नहीं जाना चाहिए। ये उपसर्गों की भूमि, यहाँ पर उपसर्ग हुआ और एक गज कुमार जैसे मुनि को निर्वाण की प्राप्ति हो जाया करती है। मान्यवर, आपसे यही निवेदन करता हूं, तीर्थ है या आप किस्मत वाले हैं, ध्यान रखना। और भी जगह लोग रहा करते हैं, उनकी किस्मत वाले होते हैं, लेकिन परम सौभाग्यशाली होते हैं जो निर्वाण क्षेत्र की छत्र छाया में रहा करते हैं, सिद्धों की छत्र छाया में रहा करते। आपके जैसा पुण्यात्मा कौन होगा? हमें दर्शन करने के लिए हजारों किलोमीटर चलकर आना पड़ता है, हमें वंदना करने के लिए दूर दूर से आना पड़ता है। तुम सौभाग्यशाली हो, तुम्हें कहीं नहीं जाना है। जहां पर बैठे हो ना, करोड़ों मुनियों को मोक्ष हुआ है। जहां हम बैठकर बात कर रहे हैं, यहां से भी निर्वाण की प्राप्ति मुनियों को हुई होगी। कोई जरूरी नहीं है कि उस पर्वत से ही निर्वाण की प्राप्ति हुई है, यहाँ का पूरा कण कण पवित्र हो जाया करता है। ये तुम्हारा किस्मत है, ये तुम्हारा सौभाग्य है, ऐसी भूमि में रह रहे हो।
आपसे निवेदन करना चाहता हूं, एक ही आग्रह करना चाहता हूं, तीर्थों पर घोर उपसर्ग चल रहे हैं, तीर्थों पर बहुत दुष्यत दुष्चक्र चल रहे हैं। आपसे निवेदन करना चाहता हूं, ये किस्मत वाले हो, वरना तीर्थों के पास समाज नहीं हुआ करती है। नासिक ऐसा स्थान है जहां तीर्थंकर भी हैं, तीर्थ भी हैं और उनके पूजने वाली समाज भी यहाँ पर। इतना बड़ा समाज तुम्हारा, कौन से तीर्थ के पास समाज है? केवल नासिक गजपंथा तीर्थ है जहां पर इतने लोग उपस्थित हैं। आपसे कहूंगा, इतनी बड़ी समाज होकर तीर्थ का जीर्णोद्धार करने का प्रयास करिए, तीर्थ को बढ़ावा देने का प्रयास करिए, ऐसा काम करिए अपने जीवन में। मान्यवर, यही जीवन सार्थक हो जाया करता है। लोग तरसते हैं तीर्थों पर आने के लिए। मैं कहना चाहता हूं, आदमी अपने झूठे अहंकार में ना जिए, धन दौलत पद प्रतिष्ठा में ना जिए। यदि जीना है तो पंच परम पद भज सुख लीजे, यह विधि मंगल आरती कीजे। अपने पदों की लड़ाई मत लड़ो, परमेष्टि के पदों पर गर्व करना सीखो, गौरव करना सीखो। ऐसी जगह हम पैदा हुए हैं, सौभाग्यशाली लोग हैं। मैं आज हूं, दो दिन बाद चला जाऊंगा, आप यहीं पर रहेंगे, ध्यान रखना। आपसे निवेदन करना चाहता हूं, इस तीर्थ क्षेत्र की गरिमा को बनाकर रखें। अब ये जो सदी है, जो इक्कीसवीं सदी चल रही है, दो हज़ार तेईस जो आने वाला है, उसमें हमें कुछ नहीं सोचना, केवल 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 अपने तीर्थों की संरक्षण की बात सोचना है, तीर्थों की रक्षा की बात सोचना है, तीर्थों को संवर्धन देने की बात सोचना है। तीर्थों के अलावा हमें कुछ नहीं सोचना है। आपसे निवेदन है, यही आग्रह है, तीर्थ के लिए जागृत हो जाओ। अभी सम्मेद शिखर पर मैं कल बोला, मैंने अपनी बातें रखी, हजारों लोगों ने उसे लाइक किया। मैं नहीं चाहता हूं कि लोग लाइक करें, मैं नहीं चाहता हूं लोग मेरी तारीफ करें। मैं तो कहता हूं अपने तीर्थ के लिए समर्पित होकर के जियो। तीर्थ और तीर्थंकर, आज तीर्थंकर नहीं लेकिन तीर्थ तो हमारे पास है। जैन समाज वह समाज है। अरे दुनिया की समाज के पास तीर्थ होते हैं, लेकिन हम उस समाज के लोग हैं जहाँ तीर्थ भी होते हैं और तीर्थंकर भी हुआ करते हैं। दोनों चीज केवल जैनों को प्राप्त हुआ करती है। आपसे यही निवेदन करना चाहता हूं, आज स्थिति जो है ऐसा लगता है कि सम्मेद शिखर पर बोलते जाओ, बोलते जाओ, बोलते जाओ, अपने तीर्थों पर बोलते जाओ। मांगी तुंगी हो, चाहे गजपंथा तीर्थ हो, चाहे गिरनार हो, चाहे सोनागिर हो, चंपापुर हो, पावापुर हो, ये नाम है हमारे गर्व करने लायक। इनका नाम लेने से हमारे पापों का नाश हुआ करता है। लोग कह रहे हैं बैठ करके ना जाने कैसा कैसा सोशल मीडिया पर चल रहा है। लोग कह रहे हैं ऐसी सुविधाएं क्यों मांगी, रोड क्यों बनाई, ये क्यों किया। मान्यवर, मैं पूरे भारतवर्ष की जैन समाज से कहूंगा, ये सब बातें करने का समय नहीं है हमारे पास। हमारे पास अभी केवल सम्मेद शिखर को बचाने का समय है। केवल एक ही विषय पर बात होना चाहिए कि हमारा तीर्थ पर्यटक स्थल नहीं बनना चाहिए, मौज मस्ती का स्थान नहीं बनना चाहिए। उसमें दुनिया भर की बातें काय को कर रहे हैं, कुछ साधु संत बैठ करके अपनी वक्तव्य दिए जा रहे हैं, ना जाने कौन कौन क्या क्या कहे जा रहा है। हमारा सम्मेद शिखर की स्थानीय समाज से कोई सरोकार नहीं है, वहां की जमात से हमें कोई समस्या नहीं है। हमारी लड़ाई भीलों से है ना आदिवासियों से है, हमारी लड़ाई तो सरकार से है, ध्यान रखना। हमारी लड़ाई तो उनसे। सम्मेद शिखर में जाकर के व्यर्थ की बातें मत करो, भील भील आदिवासियों से झगड़ा मत करो। झगड़ा क्यों करना है? अरे वो लोग वो हैं जो हमें सेवाएं दिया करते हैं। समस्या तो सरकार से है, समस्या तो सत्ता पक्ष से है, उनसे हमें अपने जट करके अपनी मांग करना है, अधिकारों को मांगना है। ये बातें मत करो। एक संत बोले कि नए मंदिर मत बनाओ, नए तीर्थ मत बनाओ। अरे अभी ये बातें करने का समय नहीं है भाई। अरे घर में आग लगी है, तुम घर का नक्शा उठा करके देख रहे हो, अरे घर धू धू करके जल रहा है, तुम कह रहे ऐसा स्ट्रक्चर बनाना चाहिए, ऐसा मजबूत। अरे तुम्हारे घर में आग लगी कि तुम क्या अपने घर की मरम, घर के बारे में सोचोगे, घर का सोचोगे कैसा बना और कैसा नहीं बना? आज ये समीक्षाएं करने की जरूरत नहीं है, आज ये कहने की आवश्यकता नहीं है कि रोड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, व्यवस्था होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। घर में आग लगी है, सबसे पहले समाज को आग बुझाने का प्रयास करना चाहिए, घर को बचाने का प्रयास करना चाहिए। ना जाने कैसा कैसा सोशल मीडिया पर चलता है, कोई अपनी समाज की कमजोरी गिना रहा है, कोई कह रहा है ऐसा पर्यटक स्थल तुमने टूरिस्ट कैसा बना दिया, तुमने ऐसा कैसे कर दिया, इनको मंदिर में मत आने दो, उनको मंदिर से भगा दीजिए। ये सब करने का समय नहीं हमारे पास, ध्यान रखिए। समाज की समीक्षाएं बाद में होंगी, समाज की आलोचना बाद में होंगी, ट्रस्टियों की बातें बाद में होंगी। सबसे पहले तो आग लगी है, उस आग को बुझाने की बात होना चाहिए। और यही कहा जाना चाहिए कि हमारे तीर्थ मौज मस्ती के स्थान नहीं हो सकते हैं, साधना के स्थान हुआ करते हैं। मान्यवर, सम्मेद शिखर को लेकर चिंतित हो, गजपंथा को लेकर भी चिंतित होना चाहिए, सावचेत हो जाना चाहिए। जो घटना वहां घटी है वो यहां भी घट सकती है, वो मांगी तुंगी में भी घट सकती है, कचनेर में घटनाएं घट रही हैं। सारे तीर्थ अभी संकट में पड़े हुए हैं हमारे। मान्यवर, हमें थोड़ा जागना होगा, जागृत होना पड़ेगा।
सर्वस्व अर्पित कर दीजिए अपने तीर्थों के लिए, अपने अहंकार का विसर्जन कर दीजिए अपने तीर्थों के लिए। अहंकार छोड़ो, ये मत सोचो कौन पोस्ट पे है, कौन पद पे है, किसकी कुर्सी, किसका हवाला, किसका बैनर, किसका अधिकार। अधिकारों की बात कुछ दिन को छोड़ दीजिए, कर्तव्यों की बात प्रारंभ करिए, तुम्हारा जीवन सार्थक और सफल हो जाएगा। मान्यवर, इतना ही मैं कहना चाहता हूँ। समय आपका हो रहा है, ज्यादा मुझे बोलना नहीं है। एक दिन और तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारे बीच हूँ। दो एक तारीख को भी यहाँ पर कार्यक्रम है। कल की रात यहाँ का नज़ारा कुछ और होना चाहिए, भरा हुआ पूरा पंडाल होना चाहिए, कोई घर में नहीं बैठेगा, कोई बहाने नहीं होना चाहिए। रात्रि का प्रोग्राम है, ऑफिस का बहाना नहीं है, स्कूल का बहाना नहीं है, ट्यूशन का बहाना नहीं है। उसके बाद भी यदि आप नहीं आते हैं तो समझूंगा गजपंथा पर तुम्हारी श्रद्धा नहीं है, संतों पर तुम्हारी श्रद्धा नहीं है। यहां आकर के बैठ करके सबको सूचना करो, सब रिश्तेदारों को बुलाओ। ये बड़ा प्रांगण है, ये भगवान महावीर का दरबार है। यहाँ जो आएगा सबसे पहले आने का प्रयास करो। ऐसा नहीं कि आठ बजे का टाइम है, नौ बजे तक चलेंगे, दस बजे तक चलेंगे। सोच लेना, ऐसा मन करे तो सोचना हमसे अच्छा तो वो मेंढक है जो कहता सबसे पहले हम पहुंचेंगे समोसरण में, सबसे पहले हमारा नंबर आना चाहिए। आप सब उसमें पहुंचने का प्रयास करें, जीवन को सार्थक बनाने का आप प्रयास करिए। बहुत अद्भुत कार्यक्रम होंगे, इतना कह सकता हूं। हर साल यहां पर नया वर्ष आता होगा, लेकिन ये वाला नया वर्ष ऐसा आएगा जिंदगी भर तुम्हारी स्मृति से दूर नहीं हो पाएगा। हजारों दीप जलेंगे, आस्थाओं के दीप जलेंगे। अभी हमारी संचालिका महोदय ने कहा कि घर से दीप बनाकर लाओ, बहुत अच्छी बात है, घर से लेकर आओ तो और अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ भी दीप की उपलब्धि हो जाएगी। यही कहूंगा, दीप से दीप जलाओ, ऐसा नजारा कर दो रात को बारह बजे लोग कहे कि यदि तक दिवाली साल में एक बार आती थी, इस बार दिवाली साल में दो बार यहाँ पर आ गई है। आस्थाओं के दिए जलाओ। इस तीर्थ को, गजपंथा को जब भी जरूरत पड़े मुक्त हस्त से दान देकर इसका उद्धार करना चाहिए। सामने जमीन है, धर्मशालाएं बन रही हैं, संत निवास बन रहा है, इतना बड़ा समाज। जैनों के पास पैसों की कमी नहीं, दिल की कमी होती है। लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि जैनियों का पैसा तीन लोग ही निकाल सकते हैं, चौथा तो हाथ नहीं लगा सकता है। एक तो निकाल सकता है वो तुम्हारा जवाई राजा कंवर, कंवर साहब, वो आपका पैसा निकलवा लेगा। उसको नहीं दोगे तो डॉक्टर तुम्हारा पैसा निकलवा लेगा। और डॉक्टर के बस का जब नहीं होता तो संत तिजोरियों से पैसा निकलवा लिया करते हैं। ध्यान रखिए, आज हमें वही सब करने का प्रयास करना, आ, ध्यान रखना।
पड़ोस में आग लगे तो खुश मत हो जाना कि छोड़ो अपने यहाँ थोड़ी वहां लगी है। आज सम्मेद शिखर पर संकट है, कल देश के हर तीर्थ पर संकट हो सकता है। ये पड़ोस में लगी हुई आग हमारे तीर्थ को भी छू सकती है, ध्यान रखिए। आपसे इतना ही कहूंगा, आपस की बेमनुष्यताएं दूर होना चाहिए, एकता के साथ। छोटे छोटे ईगो, छोटी छोटी लड़ाइयां, आज सम्मेद शिखर की दशा क्यों है? हम दिगंबर और श्वेतांबर लड़ते रहे, जीवन भर लड़ाइयां की हैं। जब दो लड़ते हैं तो तीसरा मजा मारा करता है, ध्यान रखिए। आपसे इतना ही निवेदन है, आपस की लड़ाइयां नहीं होना चाहिए, आपस में बैर नहीं होना चाहिए। खूब लड़ चुके महावीर स्वामी के मोक्ष जाने के बाद छब्बीस सौ साल लड़ने के सिवा हमने किया क्या है? इस समाज ने क्या किया है? दिगंबर हो गए, श्वेतांबर हो गए, स्थानक हो गए, तेरा पंथ हो गए, दिगंबरों में भी तेरा पंथ हो गए, बीस पंथ हो गए, कहान पंथ हो गए, टुकड़े टुकड़े कर डाले इस समाज के हमने। और ये टुकड़ा हमारी समाज के लिए बड़ा खतरनाक निशान साबित हुआ करता है। कहाँ से पूरे हिंदुस्तान की जैन समाज एक होकर के जी ले तो एक सम्मेद शिखर नहीं, दुनिया के किसी भी तीर्थ का सुई की नोक के बराबर भी कोई स्थान हमसे छीन नहीं सकता है। एकता हमको रखना है, बेमनुष्यताएं हमको। आज मंदिरों के केस कोर्ट कचहरी में पड़े हैं, अदालतों में पड़े हुए हैं, अदालतों तक घसीट करके हम ले जाया करते हैं। क्या धर्म की प्रभावना होगी? एक बात रखिए, महावीर का धर्म अदालतों में जाने का धर्म नहीं है, महावीर का धर्म कोर्ट कचहरी में जाने का धर्म नहीं है। महावीर का धर्म तो कोई चंदन वाला कटघरे में बंद हो उसे मुक्त कराने का धर्म हुआ करता है। कोई मान तुंग बेड़ियों में बंध जाए, अरे जेल जाने का नाम धर्म नहीं, जेल से लोगों को निकालने का धर्म भगवान महावीर का धर्म हुआ करता है। आपसे कितना पैसा हम आपस की लड़ाइयों में बर्बाद करते हैं, हम आपस में लड़ते हैं, अपने अपने मान और अहंकार के लिए लड़ते हैं। नुकसान तीर्थ का होता है, नुकसान समाज का हुआ करता है। थोड़े से अपने ईगो तोड़ लीजिए। मैं कहता हूं, मुझ pulak sagar के कहने से मात्र मात्र छब्बीस सौ वर्ष में हम जितना लड़े हैं, छब्बीस वर्ष एक होकर के देख लो, फिर देखना हमने क्या खोया है, क्या पाया है। ध्यान रखिए। छोटी छोटी दिगंबर श्वेतांबर के झगड़े, दिगंबर दिगंबर के झगड़े, एक तीर्थ पे दस दस झगड़े, क्या मचा रखा है। ध्यान रखिए। आपसे निवेदन करना चाहता हूं, एकता के साथ चले। हम एक होंगे तो तीर्थ एक होगा। हकीकत में कोई पहाड़ तीर्थ नहीं होता है, हकीकत में कोई मूर्ति तीर्थ नहीं हुआ करती है, हकीकत में कोई क्षेत्र तीर्थ नहीं होता है।
असली तीर्थ तो श्रावक और श्राविकाएं हुआ करते हैं। ये मजबूत रहेंगे तो पहाड़ मजबूत रहेगा, ये एक रहेंगे तो तीर्थ एक रहेंगे। हम में एकता की ताकत होगी तो देश के सारे तीर्थ अपने आप एक हो जाएंगे। ध्यान रखना, पत्थरों से थोड़ी धर्म चला करता है, धर्म तो हम जीवंत लोगों से चला करता है। पाषाणों को थोड़ी धर्म धारण करना है, वह तो तुम जैसा बना दो पाषाण वैसा बन जाया करता है। धर्म पाषाण से नहीं, धर्म इंसान से चला करता है, आपसे हमसे चला करता है। आप और हम एक रहेंगे। भगवान महावीर ने ये नहीं कहा है कि मूर्ति के बिना धर्म नहीं रहेगा। भगवान महावीर ने कहा ना धर्मो धार्मिक के बिना, धर्मात्मा नहीं होंगे तो धर्म भी जिंदा नहीं। धर्मात्मा बनने का प्रयास करो, एकता के साथ जीने का प्रयास करो। हर तीर्थ हमारे लिए प्रश्न चिन्ह खड़ा है, चिंतन का विषय हो गया है। मैं तो चाहता हूं कि आने वाला एक साल देश के छोटे तीर्थ से लेके बड़े-बड़े तीर्थ पर चिंतन होना चाहिए। बंद करो ये कंबल बांटना, बंद करो ये प्याऊ लगाना, बंद करो ये दुनिया भर की बातें करना। छोटे-छोटे कामों से कुछ नहीं हुआ करता है, छोटे-छोटे दीपों से दुनिया का अंधकार नहीं मिटने वाला है। अरे सब मिलकर के एक सूरज।